लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि सभी आउटर डिसिपल्स हैन हाई डेजर्ट पहुंचते हैं, उनके साथ में सीनियर युआन भी आया था। फांग हांग को उस पर डाउट होता है। देखते हैं आज के एक्सप्रेशन में क्या होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लियू कंग और होंगे को देख करके फांग हान भी वही कल्टीवेशन करने बैठ जाता है और सोचने लगता है कि अगर कोई फिजिक रियल तक किसी तरह पहुंच जाता है तो उसकी इनर स्पिरिचुअलिटी, इंटरनल ऑर्गन्स सभी स्ट्रांग हो जाएंगे। मेरे लिए ये सब करना अभी हार्ड होगा। लेकिन वो खुद की बॉडी को भी फील कर पा रहा था जो धीरे धीरे इंप्रूव हो रही थी, जिसे वो ट्रांसपेरेंटली देख सकता था, जो कि क्रिस्टल के जैसे क्लियर थी। और जो अंधेरा उसे नजर आ रहा था वो अवतार रियल का बंद दरवाजा। आखिर कब वो उस दरवाजे को खोलने के काबिल होगा, कब वो अवतार रियल में पहुंचेगा। और तभी वहां पर जो सीनियर युआन को लेकर के आ जाता है। सीनियर कहता है तुम ही हो फांग हान, गुड। फांग हान और होंगे तो उठ करके खड़े हो जाते हैं और लियो जान कर भी अनजान बनता है। होंगे उसे पैरों से जगाने की कोशिश करती है, पर वो जानबूझ करके ऐसे प्रिटेंड करता है कि मानो कितनी गहरी नींद में हो। सीनियर युआन फांग से कहता है तुम ही हो जिसने जो की स्वॉर्ड छीन ली है। तभी और भी डिसिपल वहां आ जाते हैं। फांग सोच में पड़ जाता है। वहीं होंगे अभी भी लियो को जगाने में लगी थी, पर वो भी बेशर्म बंदा यहाँ वहाँ करवट बदल देता, पर वो उठने का नाम नहीं लेता। तभी किंग वेई फांग को पूछती है तुमने लिंग फेंग तलवार को छीनने के लिए किस तलिस्मान का यूज़ किया था, क्या वो कोई मिस्टिकल था या फिर एविल आर्टिकल? किंग वेई की आवाज़ सुनकर के लियो कांग भी चुपचाप पड़ा सुन रहा था। सीनियर बोलता है तुम कुछ ज़्यादा ही कॉम्प्लिकेटेड लग रहे हो, मुझे अभी भी अच्छे से याद है आउटर डिसिपल वाले एग्जाम के दिन तुम्हारा परफॉर्मेंस, लेकिन जो भी है तुम अभी भी सिर्फ एक आउटर डिसिपल ही हो, तुम्हारे पास में ऐसा किसी भी तरह का कोई भी तलिस्मान नहीं होगा। तभी एक बंदा पूछता है तुम चुप क्यों हो, कुछ क्यों नहीं बोल रहे, हमको सिर्फ सच सुनना है तुम्हारे मुंह से। युआन उसे स्वॉर्ड वापस मांगता है। फांग खान को लगता है कि सीनियर युआन का टारगेट उसकी डोमिनेंट ड्रैगन पिक्चर को वापस लेना है। फांग खान बेचारा कंफ्यूज था कि आखिर अब वो क्या करे, पर तभी लियो कांग को आवाज़ें आती हैं। सब दौड़ करके देखने जाते हैं तो देखते हैं कि बैंडिट्स मीन्स डाकू उनकी तरफ आ रहे हैं, उन पर हमला करने। वो सब भी उनका सामना करने तैयार थे। क्रेन्स भी जोर जोर से चिल्लाने लगती है। ये देख करके किंग वही उनको वापस से जाने का बोल देती है। फांग खान भी क्रेन हेरी को वापस लौट जाने का बोलता है क्योंकि उसे भी फाइट करना नहीं आता था, तो उसके लिए लौट जाना ही बेटर होगा अभी के लिए। इस पर क्रेन फेरी भी बात मान जाती है और बोलती है अपना ध्यान रखना और जैसे ही फाइट खत्म हो जाए मुझे वापस बुलाना तुमको पिकअप करने के लिए। अब किंग वेई अपनी स्पेयर स्वॉर्ड जो को देती है जिससे कि वो उन डाकुओं का सामना कर सके और अब सभी को फाइट करने के लिए रेडी रहने का बोलती है। तभी डिसिपल्स अपनी अपनी तलवार निकाल करके अपनी अपनी सभी पोजीशंस ले लेते हैं। अब वो बैंडिट्स उनके नज़दीक आते हैं, उन पर हमला कर देते हैं, वो तीरों की बारिश करते हैं। युआन भी अपनी पावर का यूज़ कर उनके वार को जवाब देता है। बाकी सब भी उन तीरों को रोकने की कोशिश करते हैं। किंग वेई, फांग खान और होंगई वो तीरों की बारिश को रोकने की कोशिश कर रहे थे, वो सभी उनका सामना कर रहे थे, पर वो तीरों की बारिश रुकने का नाम नहीं ले रही थी। हर कोई अपनी अपनी पावर का यूज़ कर बेस्ट से बेस्ट दे रहा था। तभी पाओ प्रिंस को तीर लगता है तो लियू कांग उसे प्रोटेक्ट करता है। वहीं सीनियर यूआन एक प्रोटेक्टर शील्ड क्रिएट करता है और उन सभी तीरों को डिस्ट्रॉय कर देता है। अब डाकू उनके सामने उन्हीं की तरफ आ रहे थे जो संख्या में बहुत ज़्यादा थे और डिसिपल्स उंगलियों पर काउंटिंग जितने थे, मतलब कि उनको उंगलियों पर गिना जा सकता था। डाकुओं की संख्या को देख करके king Wei scary purple power puppets को बुलाती है, जिसे देख करके फांग हान चौंक जाता है कि वो यहाँ पर ऐसे कैसे आ गई। होंगे बताती है कि ये सब सीनियर्स का काम है। वो पपेट भी डाकुओं को मार रही थी, पर वो डाकू संख्या में बहुत ज़्यादा थे, उसके अकेले का बस का नहीं था उनको कंट्रोल करना। ये देख करके युवान भी आगे आकर के उन डाकुओं से फाइट करने जाता है। किंग वे खुद भी फाइट करने जाती है और साथ ही सभी को आगे आकर के उन डाकुओं का सामना करने का बोलती है। अब सभी उन डाकुओं से आमने सामने की फाइट करते हैं। फांग हान सोचता है यही सही मौका है खुद की बॉडी को रिफाइन करने का और युद्ध के मैदान में कूद जाता है। वहीं होंग गई भी डाकुओं का डट करके सामना कर रही थी। फांग के लिए तलवार को हैंडल करना हार्ड था। ये देख करके होंगई उसे बोलती है तुमको तलवार पर अपना कंट्रोल करना होगा, यही सही मौका है, तुमको तलवार को अपने इशारों पर चलाना होगा, ना कि खुद को तलवार का शिकार बनाना होगा। फांग हान के समझ में आ जाता है और आगे आकर के अब वो एक एक कर डाकुओं को मारने लगता है। ये देख करके होंगई को भी अच्छा लगता है। लड़ाई लड़ते हुए फांग हान भी सोच रहा था यही है असली लड़ाई, युद्ध के मैदान में लड़ना ही लोगों को मजबूत बनाएगा और उनकी कमियों को पूरा करेगा। अब पावर पपेट भी डिस्ट्रॉय होने लगती है, पर फांग हान अब उन डाकुओं के साथ में कंटिन्यू फाइट कर रहा था। वो एक एक करके कई डाकुओं को खत्म कर रहा था। ये देख करके खुद लियू कांग भी हैरान था कि वो अभी तक ठीक ठाक है और वो भी जिंदा है। वो फांग के पास आता है। ये देख करके होंगई उसके पास आकर के पूछती है, फांग हान सब ठीक तो है ना? होंगई के आते ही लियू कांग भी वहाँ से चला जाता है। मतलब कि होंगई को लियू कांग पर कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ डाउट जरूर था। जू भी हैरान था कि फांग हान अभी तक जिंदा है और वो भी ठीक ठाक, मतलब बेचारे एक की जान के पीछे कितने लोग पड़े थे। होंगई भी फांग का ऐसा प्रोटेक्शन शील्ड हर कदम पर उसके साथ थी। युआन भी बड़े आराम से युद्ध लड़ रहा था। किंग वे भी किसी से कम नहीं थी, वो भी एक अच्छे योद्धा का परफेक्ट रोल प्ले कर रही थी। प्रिंस बाओ घायल हो चुका था, उसकी कोई पावर भी काम नहीं कर रही थी और एक डाकू उसे मारने को उसके पीछे पड़ा था। ये सब दूर से किंग वे भी देख रही थी। वो डाकू उसके नज़दीक जाने लगता है तो बाओ बोलता है कि वो एक प्रिंस है, अगर वो उसे हर्ट करता है तो उसे उसकी सज़ा दी जाएगी। पर बाओ को तो समझ ही नहीं आता कि वो तो एक डाकू है जो मरने और मारने ही आया था। तभी प्रिंस उसकी आंखों में मिट्टी फेंक देता है और वहां से भागने लगता है। ये देख करके किंग वेई उस डाकू को मार देती है। वहीं डाकू उस दूसरे पपेट को भी उसी की जंजीरों में जकड़ने लगते हैं। ये सब देख करके किंग वेई को बहुत गुस्सा आता है और तभी बैंडिट्स मिस डाकू उस सेकंड पावर पपेट को भी गिरा करके डिस्टर्ब कर देते हैं।
तभी एक डाकू फांग हान की तरफ उसे मारने आता है, पर वो उसे देख करके डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। तभी होंगई की नज़र उस पर जाती है और वो उस डाकू को मार गिराते हुए फांग हान को बोलती है, युद्ध के मैदान में कभी भी डिस्ट्रैक्ट मत होना वरना तुम्हारी हार तय है। वहीं युआन भी snake miss silver snake sword का यूज़ कर उन डाकुओं को मार गिरा रहा था। उसकी पावर को देख करके फांग हान सोचता है ये युआन कितना तानाशाही है और उसे रेस्पेक्ट देता है और वापस दोनों डाकुओं से फाइट करने में लग जाते हैं। तभी युआन की एक स्नेक स्वार्ड फांग हान पर हमला कर देती है, जिसे देख करके फांग सोचता है कि वो कुछ ज़्यादा ही सोच रहा है, लेकिन वो गलत था। और अब युआन वापस से फांग पर हमला करता है अपने स्नेक स्वार्ड से और ये देख करके वापस से फांग चौंक जाता है और वो कुछ समझ पाता उससे पहले रेड डिजायर स्वार्ड आकर के स्नेक स्वार्ड को रोकती है। ये सब दूर से किंग वे देख रही थी और वो उस स्वार्ड को देख करके हैरान थी और वो उसे अच्छे से पहचानती थी जो कि रेड डिजायर स्वार्ड थी।
मतलब वो प्रिंस पिंक की स्वार्ड थी जिसका उसे इंतजार था। वहीं युआन उस रेड स्वार्ड से फाइट करता है। तभी प्रिंस पिंक भी वहां आ जाता है और साथ में प्रिंस बाओ को भी मार करके लाया था। जो उसे मारने जाता है तब किंग वे सबको रोक देती है और वो प्रिंस पिंक बहुत गुस्से में था। दरअसल वो खिसियाया हुआ था क्योंकि उसके बहुत से लोग मारे गए थे और वो डेजर्ट डीमन सेक्ट का ही प्रिंस था। अब वो बदला लेने के लिए वहाँ पर टॉप टेन डीमंस को बुलाता है और इस जगह हमारी आज की एक्सप्लेनेशंस खत्म हो जाती है। तो दोस्तों देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में क्या होगा, क्या वो टॉप टेन डीमंस उन सभी आउटर डिसिपल्स को ख़त्म करेंगे या फिर सब लोग डट करके उन टॉप टेन डीमंस का सामना करेंगे। इसका पता हमें नेक्स्ट एक्सप्लेनेशन में लगेगा। तब तक के लिए नमस्कार।